करें। पूरे साल नहीं पढ़ा कोई हो गया अपना 26 तारीख को 2024 में ना आके इसी वीडियो पे कमेंट करना कि संतोष सर यहीं से आपका बोर्ड का पेपर बना है।
आपको
10 यहाँ हैक्स दिए, अनसीन पैसेज तो सॉल्व कर लेते हैं, ज्यादा लग 20 दिन के अंदर आने नहीं आया हूं, सोल्यूशन देके जाऊंगा हर एक टीचर हो, चाहे वो ग्रामर हो, चाहे वो राइटिंग स्किल क्यों ना हो।
से
ABK-SSJ I am back with class 10th English subject. Last video जब आपने अपलोड की थी साइंस के रिगार्डिंग, आप सबने बहुत ज्यादा प्यार दिया। 4 डेज के अंदर आपने 1 लाख प्लस व्यूज कर दिए थे, उसके लिए बड़ा वाला थैंक यू तो नहीं बोलूंगा, उसमें आपने इतना प्यार दिया कि मन किया कि अब 26 तारीख को ना जो आपके क्लास 10th English का बोर्ड का एग्जामिनेशन है उसके लिए एक बड़ा कंट्रीब्यूशन आपको देके जाओ। मैं यहां सिर्फ बच्चा आपको टाइम टेबल, आपको स्ट्रैटेजी देने नहीं आया हूं, वो प्रैक्टिकल तरीका नहीं है। उसको करने के बाद आप उसको नहीं करोगे जब तक आप किसी भी सब्जेक्ट में ना टाइम के साथ साथ इनपुट नहीं देते तो आपके मार्क्स नहीं आते। चाहे आप किसी भी मोटिवेशन वीडियो को देख लो, चाहे आप कुछ भी स्ट्रेटजी बना लो, जब तक इनपुट नहीं तब तक आउटपुट की उम्मीद नहीं करनी। संतोष सर जब भी आएंगे ना आपको इनपुट दिलवाएंगे और साथ में आउटपुट लेके आएंगे 26 तारीख को। आज हम प्रॉपरली class 10th English में यहां पर कैसे 20 दिन के अंदर अपने सब्जेक्ट को मास्टर करें। पूरे साल नहीं पढ़ा कोई दिक्कत नहीं है बच्चा, मुझे पता है एक स्टूडेंट की हालत क्या होती है, मेन सब्जेक्ट को टाइम इतना दे नहीं पाते, साथ में ये और आ जाता है, कैसे करोगे? पर डोंट वरी, बट प्रॉमिस करो 20 दिन जो मैं बोल रहा हूं, जो मैं देखे जाने वाला हूं, क्या दूंगा, थोड़ा सा वेट तो करो। हाँ मैं फिर से बोल रहा हूं, मुझे पता है तुम बहुत तेज हो, अभी जाके डिस्क्रिप्शन से ना Question Bank को निकाल लोगे, नहीं, उसको यूज कैसे करना है, कब क्या इस्तेमाल करना है, सब बता के जाऊंगा, छुपा के रखा आखिरी में। आप बड़े वैसे हो, देखते नहीं हो एंड तक। <laughs> चलो क्या स्टार्ट करें, सुकून से बैठ जाओ, डराने नहीं आया हूं, सोल्यूशन दे के जाऊंगा हर एक चीज का, चाहे लिटरेचर हो, चाहे वो ग्रामर हो, चाहे वो राइटिंग स्किल क्यों ना हो। भरोसा करते हो ना? और अगर भरोसा करते हो कर दो इस वीडियो के अंदर 6 के लाइक्स और दिखाओ कि संतोष सर लाओ हिंदी का कंटेंट भी, आप टारगेट दो, हम पूरे करते चलेंगे। यस, तो ये आपके पास टारगेट है बच्चा, बोलो क्या? हाँ जी, 26 फरवरी 2024 लिख लो कॉपी पे, आपके बोर्ड का एग्जामिनेशन है, 100% डन है। यस सर, जल्दी से हर बार की तरह आगे मत जाना। क्यों नहीं जाना सर? अभी तो आपने कहा आगे बढ़ना है। आपको जाके टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करना, सारा कंटेंट आपको अपडेट रहना पड़ेगा बोर्ड एग्जामिनेशन तक। जल्दी जाके डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन कर लो फटाफट से, ठीक है, आ जाओ। चलो क्या, देखो यार, किसी भी एग्जाम को मास्टर करने के लिए ना, अगर आप अभी जीरो पे खड़े, कोई बात नहीं ना, समझो कैसे करना है। सबसे पहले आपका एग्जाम 3 सेक्शन पे यहां पर डिवाइडेड होगा। टोटल मिला के बात की जाए कितने क्वेश्चंस होंगे, 11 क्वेश्चंस होंगे। सोचो इन 11 क्वेश्चंस को ही मास्टर करना है, कुछ बड़ा नहीं करना है। देखा जाए सेक्शन ही बच्चा आपका रीडिंग स्किल, हर एक सेक्शन को कैसे करना है और किससे करेंगे वो सब कुछ बताना है, थोड़ा सा वेट तो करना पड़ेगा। आ जाओ, सेक्शन ही बच्चा रीडिंग स्किल्स है, आपको 20 मार्क्स देके जाएगा और इस रीडिंग स्किल्स के अंदर आपके 2 क्वेश्चंस रहेंगे। डन है क्या? अभी हम सेक्शन वाइज भी बात करने वाले हैं।
सेक्शन में आपका राइटिंग स्किल प्लस में आपका ग्रामर, ये दोनों मिलके आपको देगा 20 मार्क्स है। अगर आप इसको समझ लोगे ना बच्चे, पूरे साल भर ना हमें ग्रामर नहीं आती, हमें लेटर लिखना नहीं आता, अरे 20 मार्क्स ही तो है, बात को समझना, अभी डिस्कस करेंगे। सेक्शन सी आपका पूरा 40 मार्क्स लेके जा रहा है एंड दैट इज आपके लिटरेचर। आपके पास लिटरेचर की दो बुक्स होंगी, first flight, footprints without feet. और हाँ, अगर आप इंग्लिश कम्युनिकेटिव से हो ना, मुझे कमेंट जरूर करना कि सर उसके ऊपर काम किया जाए, मैं पक्का Study Material आपको टेलीग्राम या फिर मैं वाईटी पे आपको डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगा। आ जाओ, डन है बच्चा, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले यहां सेक्शन ए। सेक्शन ए के अंदर दो क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन बच्चा जो होगा that is discursive passage and second is case based factual passage. ध्यान दिया जाए, जब भी बच्चा रीडिंग स्किल्स की बात करता है ना, आपको 20 मार्क्स देके जाएगा। रीडिंग स्किल्स में क्या संतोष सर कोई तरीका ऐसा होता है कि हम अनसीन पैसेज तो सॉल्व कर लेते हैं पर थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग जाता है, और कभी कभी ऐसा होता है कि हम 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं ना, उसमें से 13 या 14 ही ठीक हो पाते हैं, तो उसका आंसर क्या है बच्चा लोग? जब भी आप रीडिंग स्किल सॉल्व करते हो ना, कुछ तरीका होता है, इन द सेंस एक फ्लो होता है। ये नहीं कह रहा कि उससे आपका क्वेश्चन बन जाता, नहीं, वो करोगे ना तो पहली बात तो जो टाइम का फैक्टर है और साथ में जो आपकी एक्यूरेसी बन नहीं पा रही है, 20 में से 15-16 जो आने चाहिए वो नहीं आ पा रहे, कोई बात नहीं बच्चा, आपको ना, यस मैं वैसे बताना नहीं चाह रहा था, लेकिन अभी इसमें से अभी पूरे की बात नहीं कर रहा, अभी जो आपको मटेरियल देके जाने वाला हूं इसके स्टार्टिंग में ना आप देखोगे यहां पर आपके पास लिखा हुआ है सेक्शन ए, कुछ आपको 10 यहां हैक्स दिए हुए हैं, प्लीज इस हैक्स को जरूर रीड करना। इस हैक को रीड करने के बाद आप अपने अनसीन पैसेज को सॉल्व करना। देखो ये आपका, चाहे आप कितनी प्रैक्टिस कर लो, आपका अनसीन पैसेज हर बार नया ही आता है, बट ये है कि एग्जामिनेशन देने जाने से पहले अगर हम ना एटलीस्ट यहां पर 6 अनसीन पैसेज, 3 आपके डिस्कर्सिव और 3 बच्चा आपके केस बेस्ड फैक्चुअल है। डिस्कर्सिव में पैराग्राफ थोड़े ज्यादा होते हैं और यहां पर रैम्बलिंग में बातें करते हैं, बट केस बेस्ड फैक्चुअल में ना आपको एक डाटा दिया होता है। डन है बच्चा? तो यहां पर आपके पास 3 और 3 कितने होगा, 6 ना, आपको 6 अनसीन पैसेज इस Question Bank में। मैं इसकी बात एंड में करने वाला था लेकिन स्क्रिप्ट में था ही नहीं तो ये घुसना पड़ा। <laughs> आ जाओ तो जल्दी से ना आप जब इसका फंड ये खोलोगे बच्चा तो आप यहां जल्दी जाके आप क्या करना, आप 3 और 3 सॉल्व करना, प्लीज टाइमर के अकॉर्डिंग करना, टाइमर के बच्चा अकॉर्डिंग है। और ये जरूरी नहीं है कि आप डेली कर रहे हो, आप ऐसा कर सकते हो वीक में ना 3 इसके कर लो, 3 इसके, काम खत्म। 6 कर रहे हैं, इससे ज्यादा आपको अनसीन पैसेज नहीं करना। वो प्लीज वो पॉइंट का ध्यान रखे करना, इससे आपका टाइम बचेगा। और कोई ट्रिक नहीं होती है, बस कॉन्फिडेंस होता है कि मैं कर लूंगा। 100% डन है, ये कंप्लीट करना कैसे भी आपको एग्जामिनेशन से पहले पक्का करोगे प्रॉमिस के साथ ना, ठीक है चलो ओके। और हाँ इसमें आंसर्स भी दिए हुए हैं वो बाद में है, पहले आप खुद करना टाइम के साथ साथ। ओके चलो, क्या आप देखोगे ना जब छठे अनसीन पैसेज में पहुंचोगे ना, आपका जो टाइम पहले लग रहा था मानो 30 मिनट, वो घट के आपका 20 या 25 हो जाएगा पक्का, ABK-SSJ की कसम। डन है, ठीक है। तो ये 20 मार्क्स बच्चे आपको अनसीन पैसेज आपको यहां खत्म करना और कुछ नहीं करना, इसके अलावा नहीं करोगे। अगर आपके पीरियोडिक टेस्ट या फिर आपके जो मिड टर्म हुए थे या प्री बोर्ड हुआ था वहां कम भी है, कोई दिक्कत नहीं है। जब भी अनसीन पैसेज बनता है सीबीएसई आसान ही पूछती है, बाई चांस टफ आता है उसका भी आपको कुछ ना कुछ मार्क्स देके जाती है, देखा जाए। चलो ओके, अब आ जाओ यहां पर बच्चा section B, that is your writing skills and grammar. Grammar sir इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी नहीं बच्चा, ग्रामर बहुत छोटी है। कितना मार्क्स है? यस, आपके 10 मार्क्स का ग्रामर है, सिर्फ 10 मार्क्स का। 10 मार्क्स में जो टॉपिक्स आपके आ रहे हैं, देखा जाए डिटर्मिनर्स, आपके टेंसेस, आपके मोडाल्स, सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कॉर्ड और साथ में रिपोर्टेड स्पीच है। आप देखोगे बच्चा यहां पर करना कैसे है। सबसे पहले आपको ये जो Question Bank की बात कर रहा था, इसमें स्टार्टिंग में ना आपके पास ये टॉपिक वाइज ग्रामर के रूल्स हैं, एटलीस्ट 30 से 40 रूल्स हैं जिन्हें करने के बाद टॉपिक वाइज हैं। जैसे आप ये कर लोगे ना, उसके बाद मैंने यहां पर सीबीएसई ने इन टॉपिक से जो भी क्वेश्चन पूछे प्रीवियस ईयर पे, लगभग 120 क्वेश्चंस हैं और 120 क्वेश्चंस को मैंने क्वेश्चन आंसर करके दे रखा है। आप पहले यहां से हल्का से एक रूल्स का आइडिया ले लेना एंड then बच्चा आप यहां पर ग्रामर को सॉल्व करना। 123 के आसपास क्वेश्चन है और वो इसके अंदर है, आप प्लीज उसको ध्यान से सॉल्व करना और टेंशन मत लो। ये जो आपके पास टॉपिक्स है ना, आप मुझे कमेंट कर देना, वैसे मैं लेके आने वाला हूं, कोई टारगेट देके नहीं जा रहा हूं कि ये जो टॉपिक्स हैं इसको मैं लाइव या रिकॉर्डेड किस फॉर्म पे आपको प्रेजेंट करूं, टॉपिक वाइज है। बीच में मैराथन भी करने वाला हूं। और हाँ बच्चा, मैराथन से याद आया, आपने प्लीज यूट्यूब पे सर्च करना ज्ञानी कीड़ा, मैं जो मैराथन लूंगा ना वो इस प्लेटफॉर्म पे लेने वाला हूं, तो आप कृपया करके इसको सब्सक्राइब जरूर कर लेना बच्चा। यहां पर मैं इस टॉपिक के जो 123 क्वेश्चन है मैं ट्राई करूंगा मैराथन पे। चलो क्या टारगेट वैसे देना नहीं था, 10K का टारगेट है, आप 10K पूरे कर दो, मैं मैराथन लेके आ रहा हूं, वो इतना लेट नहीं करूंगा, 15 से पहले ही लेके आ जाऊंगा, बट टारगेट 10K का है। और टॉपिक वाइज रिकॉर्डेड चाहिए कि लाइव, जल्दी मुझे कमेंट जरूर करना। परफेक्ट है ना, आराम से हो जाएगा। सुनो, सबसे ज्यादा ध्यान इसमें देना, सबसे ज्यादा ध्यान ग्रामर पे, रिपोर्टेड स्पीच में डायरेक्ट से इनडायरेक्ट करना, उसमें देना है। देन बच्चा आपको टेंसेस में देना है, देन आपको मोडाल्स में देना है, देन आपका सब्जेक्ट ऑफ कॉन्कॉर्ड और डिटर्मिनर्स है। बहुत कम क्वेश्चन यहां से आते हैं, मैक्सिमम 4 से 5 क्वेश्चन यहां से बन जाते हैं, सोचो। और क्वेश्चंस आपके हो सकते हैं आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस या आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस है। तो क्या इसे कर लिया जाएगा? हाँ जी। और कैसे क्वेश्चंस है वो आपको यहां मिल जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, भगा दौड़ी नहीं करनी, इनपुट देना पड़ेगा। चलो क्या है, और ये जेन्युइन तरीका है, यही तरीका है आपको जो है बेस्ट स्कोर करने का। इंग्लिश में कभी मार्क्स फिक्स नहीं होते, आप चाहे कितनी मेहनत कर लो, जब तक आपका रिजल्ट नहीं आएगा आप श्योर नहीं होगे मेरे इतने मार्क्स आ जाएंगे। लैंग्वेज है, आ जाओ, जाओ, ओके ना। अब आ जाओ मेरे बच्चों सेक्शन यहां पर जो बी में ना आपके पास जो राइटिंग स्किल्स हैं जो आपको 10 मार्क्स देके जाएगा। राइटिंग स्किल की बात की जाए बच्चा, एक आपके पास है फॉर्मल लेटर, इनफॉर्मल नहीं है, फॉर्मल है, और साथ में एक आपके पास है एनालिटिकल पैराग्राफ है। फॉर्मल लेटर पे आपके चार टाइप्स के हैं, चार में से आपको चॉइस दी जाएंगी, मतलब फोर्थ क्वेश्चन पे दो क्वेश्चन होंगे, उनमें से कोई एक करना होगा। ध्यान देना यहां पर ना जो चार लेटर्स हैं, कंप्लेंट लेटर, इंक्वायरी है, आपको सिर्फ और सिर्फ लेटर टू द एडिटर करना है। लेटर टू एडिटर की बात की जाए बच्चा, मैं वीडियो लेके आऊंगा, आपने सिर्फ पता क्या करना, आप मानोगे नहीं, इसको खोलोगे ना हर बार मुझे इसी का प्रमोशन करना पड़ रहा है। और हाँ, इसका कोई चार्ज नहीं है बच्चा, <laughs> कहीं सोच रहे हो पैसे वैसे ना, ना, ठीक है। इसके अंदर अच्छा बोलो क्या है, आप देखोगे ना जब आप ये टॉपिक खोलोगे राइटिंग स्किल्स है, वहां मैंने क्या किया हुआ है, सबसे पहले आपको लेटर का आइडिया दिया हुआ है, लेटर के पार्ट्स कौन से, सेंडर्स एड्रेस, आपका डेट, रिसीवर्स एड्रेस है, फॉर्मेट के कितने मार्क्स वो दिया हुआ है इसके अंदर, और साथ में आपको एक पूरा सॉल्व करवाया हुआ है, उसको देखना, लेटर को स्टार्टिंग कैसे करना है, बॉडी पे खत्म कैसे करना है, सब कुछ है। टॉपर्स की मार्कशीट जिसमें लेटर लिखना कैसे है वो भी इसके अंदर मैंने इंसर्ट कर रखा है, आपको पूरा आइडिया यहां से मिल जाएगा। बस बैठना है, आराम से बैठ के दो टॉपिक्स खत्म करने हैं। एनालिटिकल पैराग्राफ में भी फॉर्मेट नहीं होता, बट आपके पॉइंट्स में, जैसे आप बॉडी लिखते हो ना, तो बॉडी में ना आप कुछ पॉइंट्स का यूज कर सकते हो जिससे आपके मार्क्स बढ़ जाते हैं, वो भी मैंने यहां मेंशन कर रखा है। दोनों के बच्चे तीन बच्चा यहां पर इसके तीन और इसके बच्चा तीन, आपको मैंने पीवाई, पीवाईक्यूज दिया हुआ है ताकि आप वो फॉर्मेट को समझने के बाद आप अपनी तरफ से अटेम्प्ट कर सको। डन बच्चा, तो ये और ये सॉल्व एक बार कर लेना, परफेक्ट है, करना यहां से और कहीं से नहीं, परफेक्ट बच्चा, ओके आ जाओ। देखा जाए तो आपको पांच मार्क्स ये देके जाएगा, पांच मार्क्स ये देके जाएगा। अब यहां पर आ जाओ, अब अच्छा बात करते हैं, आपके पास बीस marks reading skills, दस मार्क्स ग्रामर, दस मार्क्स आपके पास ये लेटर और साथ में एनालिटिकल पैराग्राफ है। आपके कितने क्वेश्चंस हो गए हैं, वन टू थ्री फोर फाइव हो गए। अब आपका जो क्वेश्चन सिक्स है ना, यहां स्टार्ट होगा आपका लिटरेचर। बहुत अच्छी बात है, लिटरेचर की दो बुक्स है बच्चा, एक आपका फुटप्रिंट्स विदाउट फीट और एक आपके पास है first flight है। देखा जाए क्या करना है, आपका जो सिक्स्थ क्वेश्चन है वो है एक एक्सट्रैक्ट होगा out of two from drama या प्रोज है। आपके पास जो प्रोज है, प्रोज मतलब आपके जो चैप्टर्स हैं, वहां का एक एक्सट्रैक्ट दिया होगा। संतू सर ये कहां से करेंगे बच्चा, मैं हर बार बोलूंगा यहां पर लिटरेचर के सारे चैप्टर्स के पीवाईक्यूज हैं और साथ में यहां पर हर चैप्टर में जिसके पूछे गए हैं एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन भी मेंशन है, आप आराम से कर सकते हो। ये सेम बच्चा आपके पास सेवन क्वेश्चन आपका एक एक्सट्रैक्ट आपका पोएट्री से, यहां पर बच्चा जो दस पोएम्स हैं बहुत छोटे छोटे, देखो बहुत पतली सी बेटा, आपके खोलना है, चैप्टर वाइज है, आप कंप्लीट करोगे ये दोनों क्वेश्चंस आपके हो जाएंगे हंड्रेड परसेंट। अपकमिंग मैराथन पे हम यहां से क्वेश्चन भी करने वाले हैं, पक्का बच्चा, ये आराम से हो जाता है। और सुनो हाँ, जब आप ना चाहे आप यस कह सकते हो यहां पर, हां यहां भी चॉइस और यहां भी चॉइस है, मतलब आपको सिक्स में दो क्वेश्चन उनसे एक करना है, सेवेंथ में भी चॉइस है। तो चॉइस से ना आपको मैं एक हैक देके जाऊं, ये जरूरी नहीं है कि आप ना इसके सारे चैप्टर्स करो। अगर यहां पर नौ आपके पास प्रोज हैं तो मैं आपसे बोलूंगा नौ में से ना कोई सात, ध्यान दो, कोई से भी सात आप अच्छी तरीके से कर लो। अगर आप सात अच्छे से करते हो ना तो आपको नौ करने की जरूरत नहीं है, सारा मत करना, सात कर लोगे चॉइस होती है। सेम बच्चा यहां भी कितने पोएम से दस है ना, आप दस में से ना सात पोएम कर लेना, आपका ये जो पोएट्री में एक भी मार्क्स नहीं कटेगा, क्योंकि चॉइस दी जाती है। जब मैं आगे जाऊंगा तो क्लियर है बेटा सिक्स और सेवेंथ ना, और यहां पर जो आपका एट्थ क्वेश्चन और जो नाइन्थ है, जहां पर आपके पास बोलो क्या है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। first flight की बुक में से आप देख सकते हो यहां पर कितने क्वेश्चन है, पांच, करने कितने हैं, चार। सोचो आपके पास नौ चैप्टर है, नौ में से नौ प्लस में आपके पास यस दस पोएम, उन्नीस में से आपके सिर्फ पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे शॉर्ट में। तो क्या सारे चैप्टर्स पढ़ने जरूरी नहीं बच्चा, फिर से बोल, और कुछ नहीं करना। सर आंसर राइटिंग में दिक्कत आती है बच्चा, आपको सिर्फ और सिर्फ इसको उठाना है, इसके छोटे छोटे क्वेश्चंस को याद करना है। मैं ये नहीं कहता कि सारी बुक करके जाओ, बस जितना हो सके। और खुश नसीब हो इक्कीस तारीख को जब अपने हिंदी का पेपर देके आओगे ना, पांच दिन का गैप है, उस पांच दिन के अंदर भी ना दो दिन के अंदर ये खत्म कर सकते हो। इसी वजह से आप इसको लेट भी देख रहे हो वीडियो को, सुकून से करना हो जाएगा। सुकून है, कमेंट जरूर करना, यस कमेंट सेक्शन पे। डन बच्चा, ओके। अब जो आपके पास टेंथ क्वेश्चन और जो इलेवेंथ है, जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, जब आप पीवाईक्यूज को खोलोगे ना, आप देखोगे कुछ ही चैप्टर्स के लॉन्ग आंसर पूछे जाते हैं, वो आपको वहां मिल जाएंगे चैप्टर वाइज पे। आपने करना क्या है, जो लॉन्ग आंसर है उसको याद करने की कोशिश करनी है, ताकि जब आप अपने सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशन पे आंसर राइटिंग करोगे, मार्क्स कटने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। हंड्रेड परसेंट है ये आपका टेंथ और इलेवेंथ आपका छह और छह, मतलब कह सकते हो बच्चा लिटरेचर कुल मिला के कितना मार्क्स देगी, फोर्टी। जो शॉर्ट आंसर है आपको बारह मार्क्स, ये आपके जो फुटप्रिंट्स विदाउट फीट है वहां से शॉर्ट पूछे जाएंगे और वो कितना देगा आपका छह मार्क्स, और सेम बच्चा यहां भी छह और छह है, तो आप देख सकते हो फोर्टी मार्क्स का आपका लिटरेचर है। अब दिमाग लगाओ, टाइम जो बचा हुआ है इसमें मैक्सिमम क्वेश्चंस को लर्न करने की कोशिश करो। बच्चे बोलते हैं कि सर लर्न क्यों करें, नहीं बच्चा, जब आप लर्न करोगे ना तो आपको की पॉइंट मिल जाएंगे जिसको आप एज इट इज अपने आंसर्स में यूज करोगे। और ये मैंने किया है, बस मेरे बच्चों आपको बाय द एंड बस इसे कैसे भी कंप्लीट करना है। और फिर से कह रहा हूं, टेंशन नहीं लेना, जितना हो सके उतना करके जाएंगे, अपने इंग्लिश में बेस्ट तरीके से अपना स्कोर करके आएंगे। जब दिन कम होते हैं ना तो उस समय आप अपना जितना हो सके अपना एक्सट्रीम लगा दो, ताकि जब बोर्ड का एग्जाम देके आए आप मुझे हक से कहो Santosh sir you are OP, आपने जो भी कंटेंट दिया वहीं से पेपर बन के आया है और हमने बहुत अच्छा किया है। छोटी सी एक रिक्वेस्ट आप सबसे करना चाहूंगा, आप ना जब एग्जाम देके आओगे अपना 26 तारीख को 2024 में ना, आके इसी वीडियो पे कमेंट करना कि संतोष सर ये जो बुकलेट थी ना यहीं से आपका बोर्ड का पेपर बना है, तो क्या हमने बोर्ड का पेपर सच में हैक कर दिया, वो आपको पता चलेगा 26 तारीख को। कमेंट आके इसी वीडियो पे करना, मुझे बहुत बहुत खुशी होगी, ताकि जो नेक्स्ट सेशन आए उनको पता चले what is the power of ABK-SSJ। और wish you all the best, अच्छे से करना है। बाकी अगर आपका प्यार रहा, जो टारगेट दिया 10K का कंप्लीट हुआ, तो हिंदी के एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग भी बहुत कुछ मैं देख के जाने वाला हूं। अगर ये वीडियो थोड़ी सी पसंद आई होगी, लगा होगा मैंने थोड़ी मेहनत करी है आप सबके लिए, तो जरूर जरूर आप हर जगह शेयर करना। सारे बच्चे सच में बहुत टेंशन बैठे हैं कि संतोष सर एग्जाम में कैसे करेंगे, बट उनको बताओ कि ABK-SSJ है हमारे साथ, कर लेंगे। एंड जाते जाते हर बार की तरह आवाज नहीं आ रही, अच्छे बच्चे कैसे संतोष सर जैसे ABK-SSJ रॉक्स।